Hello friends and my student, instrumental method of analysis BP701T के इस वीडियो में हम लोग Flame Photometry के इंस्ट्रूमेंटेशन के बारे में बात करेंगे। इसमें हम लोग जो हमारा Flame Photometry है उसके इंस्ट्रूमेंटेशन के फर्स्ट पार्ट में हम लोग इस वीडियो में Burners के बारे में स्पेसिफिकली बात करेंगे। इसके आगे के वीडियोस में हम लोग और जो इसकी असेंबली है और कंपोनेंट है उनके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम Instrumentation of Flame Photometry के बारे में बात करते हैं तो जो हमारे फ्लेम फोटोमीटर्स होते हैं, अगर हम उसके बेसिक कंपोनेंट के बारे में बात करें तो इसका जो सबसे पहला कंपोनेंट है that is called the burner. उसके बाद में इसमें हम लोग कुछ यूज करते हैं, मिरर्स को यूज करते हैं, स्लिट्स को यूज करते हैं, जो हमारे होते हैं मोनोक्रोमेटर्स उनको भी यूज करते हैं, फिल्टर्स को भी यूज करते हैं और Detectors को भी यूज़ करते हैं। तो जो हमारा होता है एक तरह से वो Burner है, उसमें क्या होता है कि जो भी हमारा सैंपल है उसको हम लोग वहाँ पे उसके अंदर करते हैं, बर्न करते हैं। उसके बाद में उससे जो रेडिएशन इमिट होती हैं तो उसको हम लोग जो हमारे होते हैं अलग अलग प्रकार के मिरर्स हैं, स्लिट्स हैं और जो हमारे होते हैं मोनोक्रोमेटर फिल्टर्स, उससे हम लोग उसको वहाँ पे एक तरह से प्रॉपरली फिल्टर करते हैं। और जो हमारे वो Detectors हैं उससे हम लोग जो भी वहाँ पे रेडिएशन इमिट हो रही है उसकी प्रॉपर वेवलेंथ वगैरह वहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग Burners के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो अगर हम जो हमारा फ्लेम फोटोमीटर होता है उसके ब्लॉक डायग्राम के बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग जो हमारा होता है फ्यूल्स है और जो हमारे ऑक्सीडेंट हैं उनको हम लोग जो हमारी होती है पहली यूनिट उसके अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं, जिससे कि एक फ्लेम वहाँ पे क्रिएट होती है। और इसमें जो हमारा सैंपल है उसको भी हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं। तो जब हमारा जो सैंपल है वो फ्लेम के कांटेक्ट में आता है तो उसमें उसका एक्साइटेशन होता है, और जब वो उसका एक्साइटेशन होता है और वो ग्राउंड स्टेट में आता है तो उस कंडीशन में वो रेडिएशन को वहाँ पे इमिट करता है। तो उसमें जो हमारा रेडिएशन इमिट हो रही है उसका जो स्पेक्ट्रा है उसको हम लोग वहाँ पे आइसोलेट करने के लिए अगली यूनिट को यूज़ करते हैं। उसके बाद में इसमें हम लोग यूज़ करते हैं that is the light sensitive detectors को यूज़ करते हैं, एम्पलीफायर्स को यूज़ करते हैं और अंतिम में रीड आउट डिवाइस को हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो ये एक प्रकार का हमारे फ्लेम फोटोमीटर का ब्लॉक डायग्राम है। तो इसमें जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है that is called the burner. ये जो हमारी टोटल असेंबली है that is called the burner. तो इसमें हम लोग इस वीडियो में हम लोग जो हमारे Burners हैं उनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो हम लोग जो अलग-अलग प्रकार के Burners यूज करते हैं, सबसे पहले उसके फंक्शन के बारे में बात कर लेते हैं कि उसमें हमें क्या-क्या चाहिए होता है। तो जो भी हमारी फ्लेम हमारे Burner में प्रोड्यूस हो रही है वो इतनी एबल होनी चाहिए, उसके अंदर ये कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो जो भी हमारा वहाँ पे सैंपल सोल्यूशन है उसकी जो ड्रॉपलेट वहाँ पे फॉर्म हो रही है उसमें से जो भी सॉल्वेंट है उसको वो प्रॉपरली वहाँ पे इवापोरेट कर सके, ये इतनी कैपेबल हमारी फ्लेम होनी चाहिए। उसके बाद में जब जो हमारा इस प्लेस पे है वो सॉल्वेंट जब वहाँ पे इवापोरेट हो जाएगा तो जो हमारा वहाँ पे रह जाएगा सॉलिड का रेसिड्यू, उसको भी हमारी जो फ्लेम है वो इतनी कैपेबल होनी चाहिए कि उसको प्रॉपरली वो डिकम्पोज कर सके, जिससे कि जो हमारे उसके अंदर एटम्स वगैरह हैं वो फ्री फॉर्म में आ सकें। और उसके बाद में जो भी हमारी फ्लेम है वो इतनी कैपेबल होनी चाहिए कि जो भी वहाँ पे एटम फ्री फॉर्म में आ रहे हैं उनका प्रॉपरली एक्साइटेशन भी हमें देखने को प्राप्त हो। तो आसान तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो भी हमारा लिक्विड सैंपल था उसमें उसकी जो ड्रॉपलेट फॉर्म हुई उनमें जो लिक्विड है, सॉल्वेंट है, उसको प्रॉपरली वो इवापोरेट करने के लिए कैपेबल होना चाहिए। उसके बाद में जो हमारा ये फर्स्ट स्टेप है, उसके बाद में जो हमारा वहाँ पे फॉर्म हो रहा है सॉलिड, वो रेसिड्यू फॉर्म हो रहा है, उसको प्रॉपरली वो डिकम्पोज करने के लिए भी वो कैपेबल होनी चाहिए। और उसके बाद में जब वो फ्री एटम्स वहाँ पे हमारे फॉर्म हो जाएँ तो फ्री एटम्स को एक्साइटेड करने के लिए भी हमारी फ्लेम वहाँ पे कैपेबल होनी चाहिए। ये फंक्शन हमारे बर्नर के अंदर होना चाहिए। तो जो इसमें हमारा सबसे पहला बर्नर है that is called the Mecker burner. तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा फ्यूल है वो हम यूज करते हैं नेचुरल गैसेस को यूज करते हैं, और यहाँ पे हम लोग ऑक्सीडेंट की तरह ऑक्सीजन को यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो हमारी अलग अलग प्रकार की होती हैं नेचुरल गैसेज होती हैं उसको हम लोग फ्यूल की तरह यूज कर रहे हैं और ऑक्सीजन को ऑक्सीडेंट की तरह यूज कर रहे हैं। बट इनसे जो फ्लेम प्रोड्यूस होती है उनका टेम्परेचर काफ़ी कम होता है अगर हम और जो हमारे बर्नर हैं उनसे कंपेयर करते हैं। तो इस कारण से इसको हम लोग जो है खाली एल्कलाई जो हमारे मेटल्स वगैरह होते हैं उनकी स्टडी में ही इनको हम लोग यूज़ करते हैं और आजकल इस बर्नर को काफ़ी कम या बिल्कुल भी नहीं यूज़ किया जाता है। उसके बाद इसमें जो हमारा है अगला burner that is called the total consumption burner. तो अगर हम इस बर्नर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा फ्यूल है वो हमारी हाइड्रोजन गैस को हम लोग यूज़ करते हैं और ऑक्सीडेंट के प्लेस पे हम लोग ऑक्सीजन गैस को यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो जो भी हमारा लिक्विड सैंपल होता है वो हमारी जो फ्लेम है उसके अंदर हमारे बर्नर के अंदर ही ड्रेन आउट होता है, उसके अंदर ही आता है। और इस प्लेस पे जो भी हमारा वहाँ पे अलग-अलग ट्यूब्स हैं उससे हम लोग जो हमारी हाइड्रोजन गैस है जो कि फ्यूल है और जो हमारा ऑक्सीजन गैस है जो कि एक ऑक्सीडेंट है वो वहाँ पे इंटर करती है। और जब ये हमारे बर्नर के टॉप पे ये दोनों गैसेज आती हैं तो वहाँ पे ये लोग फ्लेम को प्रोड्यूस करती हैं। तो अब हम लोग इसको डायग्राम से देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट थोड़ा आप लोगों को और अच्छे से क्लियर होगा। तो इस प्लेस पे क्या है कि ये हमारा है सैंपल का इनलेट है। इस प्लेस से जो हमारा सैंपल है वो ऊपर की ओर ड्रेन इन होता है और उसके बाद में ये जो हमारी अलग-अलग होती हैं साइड ट्यूब्स होती हैं, उसमें से एक जो हमारी ट्यूब है उससे हम लोग ऑक्सीजन को अंदर की ओर लेके आते हैं। जो अंदर वाली ट्यूब है उससे जो हमारा ऑक्सीडेंट है ऑक्सीजन, उसको हम लोग अंदर इंटर करते हैं तो ऑक्सीजन यहाँ पे फिल हो जाती है। उसके बाद में ये जो हमारी है ट्यूब, इससे हम लोग जो हमारा फ्यूल है एच टू उसको इंटर करते हैं, वो यहाँ पे आता है। और ये सब जब यहाँ पे आते हैं, जो हमारा फ्यूल है ऑक्सीडेंट है, जब यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे ये लोग एक फ्लेम को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये जो हमारा हिस्सा है ये हमारे फ्लेम का बेस कहलाता है। तो इस कंडीशन में क्या है कि जो भी हमारा लिक्विड सैंपल है वो हमारे जो फ्लेम का बेस है उस प्लेस पे वहाँ पे एक तरह से जो खिंचता है, ड्रेन होता है। उसके बाद में जो भी हमारा ऑक्सीजन है उसके कांटेक्ट में जब वो आता है तो वो उस प्लेस पे एस्पायरेटेड होता है, मतलब स्प्रे के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। जब वो स्प्रे के फॉर्म में हमारे जो फ्लेम का बेस है वहाँ पे कन्वर्ट होता है तो वहाँ पे उसकी ड्रॉपलेट्स वहाँ पे फॉर्म होती हैं, जिससे कि जो उसके अंदर सॉल्वेंट है वो वहाँ पे इवापोरेट होता है और हमारा जो सॉलिड का रेसिड्यू है वो वहाँ पे छूट जाता है। तो जो हमारा वहाँ पे है एक तरह से सॉलिड का वो रेसिड्यू है, उसके जो एटम्स होते हैं वो वहाँ पे फिर एक्साइटेड होते हैं हमारे फ्लेम के अंदर। तो इस कंडीशन में अगर हम बात करते हैं तो ये जो हमारा इक्विपमेंट है इसमें काफ़ी शोर हमें देखने को प्राप्त होता है। ये इक्विपमेंट काफ़ी नॉइसी होता है, जो फ्लेम वहाँ पे प्रोड्यूस होती है उसके अंदर जो हम कह सकते हैं काफ़ी शोर होता है। बट जो हमारा होता है फ्यूल है और जो हमारे ऑक्सीडेंट का रेशियो अगर हम प्रॉपरली कंट्रोल कर लेते हैं तो हम लोग वहाँ पे एक हाई टेम्परेचर की फ्लेम को प्रोड्यूस कर सकते हैं इस इक्विपमेंट में। तो इस इक्विपमेंट के बारे में बात करें तो इसका जो हमारा पहला डिसएडवांटेज है या इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि जो भी यहाँ पे फ्लेम प्रो, प्रोड्यूस हो रही हैं उसमें काफ़ी शोर होता है, नॉइसी होती हैं। बट अगर हम जो हमारा ऑक्सीडेंट है और जो हमारा फ्यूल है उसका हम रेशियो प्रॉपरली कंट्रोल कर लेते हैं तो एक हाई टेम्परेचर की वहाँ पे हमें फ्लेम देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद में जो हमारा इसमें है तीसरा, that is called the premix of laminar flow burner. तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा नाम है वही इंडिकेट कर रहा है, प्रीमिक्स मतलब जो हमारा फ्यूल है, जो हमारा ऑक्सीडेंट है और जो हमारी एस्पायरेटेड सैंपल है वो यहाँ पे पहले से मिक्स हो जाता है बर्नर के अंदर आने से पहले। तो इस कंडीशन में अगर हम देखते हैं इस इक्विपमेंट में तो क्या है कि ये जब यहाँ पे बर्नर पे आता है उस कंडीशन में हमारा जो होता है फ्यूल है, ऑक्सीडेंट है और हमारा सैंपल आपस में मिक्स होता है। बट इस इक्विपमेंट में अगर हम एक तरह से देखते हैं तो क्या होता है कि ये तीनों चीज़ें यहाँ पे पहले से ही मिक्स हो जाती हैं जो भी हमारा बर्नर का हेड है वहाँ पे पहुँचने से पहले। तो इस ये हमारा एक प्रकार का वो चैम्बर है, इसके अंदर जो हमारा फ्यूल है उसको हम लोग यहाँ से इंटर करते हैं, ऑक्सीडेंट हमारा यहाँ से इंटर होता है, जो हमारा सैंपल है वो इस प्लेस से ड्रेन इन होता है और जो हमारी एस्पायरेटिंग एयर है उसको हम लोग यहाँ पे इंटर करते हैं। तो जो हमारा सैंपल है वो जब हमारे एस्पायरेटिंग एयर के कॉन्टेक्ट में आता है तो ये स्प्रे के फॉर्म में यहाँ पे स्मॉल ड्रॉपलेट्स के रूप में हम कह सकते हैं कि थ्रोन आउट होता है और इसके अंदर जो फ्यूल और ऑक्सीडेंट है उसके साथ में ये प्रॉपरली मिक्स हो जाता है, जिसके कारण कि हम लोग इस प्लेस पे कुछ यूज करते हैं, मिक्सिंग बैफल्स को यूज करते हैं, जिससे कि ये सब चीज़ें यहाँ पे प्रॉपरली आपस में हो जाएं, मिक्स हो जाएं और ये इस प्लेस पे एक स्मूथ फ्लो हमें अपने हर चीज़ का देखने को प्राप्त हो। तो अगर हम इस बर्नर के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा एस्पायरेटेड सैंपल है, फ्यूल है और ऑक्सीडेंट है, वो हमारा जो भी फ्लेम है उसकी ओपनिंग तक पहुंचने से पहले ही प्रॉपरली थारोली मिक्स हो जाता है। तो जब वो प्रॉपरली वहाँ पे थारोली मिक्स हो जाता है तो जो हमारी एक तरह से वो बर्नर की जो गैस है वो वहाँ पे जब मूव करती है तो उसके अंदर हमें एक प्रकार का नॉन टर्बुलेंस फैशन देखने को प्राप्त होता है, या उसकी जो आ, आ, हम कह सकते हैं गैसेज हैं वो एक नॉन टर्बुलेंट फैशन में मूव करती हैं, जिसके कारण जिसको कि हम लोग लैमिनार फ्लो भी वहाँ पे कह सकते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि इस इक्विपमेंट में हमें किसी भी प्रकार का नॉइस नहीं देखने को प्राप्त होता और जो हमारी फ्लेम यहाँ पे प्रोड्यूस होती है वो प्रॉपरली स्टेबल फ्लेम हमें देखने को प्राप्त होती है। तो इस कंडीशन में इससे पहले जो हम लोगों ने बर्नर देखा टोटल Consumption Burner, उसमें काफ़ी नॉइज़ हो रही थी, वो उसका ड्रॉबैक था। बट इस प्लेस पे क्या है कि जो भी हमारा उस प्लेस पे गैसेज हैं वो उस उसके अंदर एक वो लैमिनार फ्लो के रूप में रहती हैं, स्मूथली वहाँ पे फ्लो होती हैं, जिसके कारण कि हमें इसमें किसी भी प्रकार का नॉइस नहीं देखने को प्राप्त होता और एक स्टेबल फ्लेम हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। तो अगर इसके हम एक और एडवांटेज के बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में जो हमारा सैंपल होता है वो आसानी से वहाँ पे डिकम्पोज हो जाता है। मीन्स जो हमारा था एक तरह से सॉलिड रेसिड्यू था वो आसानी से ईजिली यहाँ पे हो जाता है, वो डिकम्पोज हो जाता है। और जो हमारी फ्लेम्स होती हैं उसके अंदर जो हमारा सैंपल है वो प्रॉपरली ऑटोमाइज्ड रहता है, जिसके कारण कि हमें एक अच्छा वहाँ पे रिजल्ट देखने को प्राप्त होता है। तो आसान तरीके से कहें तो इस कंडीशन में क्या है कि अगर हम इक्विपमेंट देखें तो क्या है कि इस प्लेस पे जो भी हमारा फ्यूल है, ऑक्सीडेंट है और जो हमारी सैंपल की ड्रॉपलेट्स हैं वो प्रॉपरली आपस में अच्छे से मिक्स हो जाती हैं, वो जिसके कारण कि एक हमें यहाँ पे वो कांस्टेंट जो हमारे सैंपल की कंसंट्रेशन है वो हमारे पूरे फ्लेम में देखने को प्राप्त होती है और एक स्टेबल फ्लेम भी हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद जो हमारा अगला है that is called वो Lundergarph Burner. तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग अधिकतर लिक्विड सैंपल्स को यूज करते हैं और इसमें जो हमारा होता है एस्पायरेटेड हमारा स्प्रे चैम्बर होता है, उसके अंदर हम लोग लिक्विड फॉर्म में हम अपने सैंपल को यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इसमें जब हमारा जो सैंपल है वो वहाँ पे स्प्रे के फॉर्म में कन्वर्ट होता है तो जो हमारी स्मॉल ड्रॉपलेट्स होती हैं या जो हमारा होता है वेपराइज्ड सैंपल, वो हमारा जो फ्लेम का बेस होता है उसमें एक क्लाउड के फॉर्म में हमें इंटर होता हुआ देखने को प्राप्त होता है। बट जो हमारी ऐसी ड्रॉपलेट्स हैं जिनका कि साइज बड़ा होता है वो क्या होती हैं, वो वहाँ पे कंडेंस हो जाती हैं और वो वहाँ पे ड्रेन आउट होके बाहर निकल जाती हैं। तो अगर हम लोग इसके डायग्राम से इसको देखते हैं तो कॉन्सेप्ट आप लोगों को कुछ और क्लियर होगा। तो इस कंडीशन में क्या है कि ये हमारा है एक तरह से सैंपल है, ये इस पाइप के थ्रू यहाँ पे इंटर करता है, यहाँ पे हमारा ऑक्सीजन इस पाइप के थ्रू यहाँ पे इंटर कर रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑक्सीजन है वो इसको स्प्रे के फॉर्म में एस्पायरेटेड करने में भी हेल्प करता है और ये यहाँ पे ऑक्सीडेंट की तरह भी यूज होता है। तो जो हमारा सैंपल जब आता है और ऑक्सीजन जब कांटेक्ट में आते हैं तो ये हमारे जो सैंपल है, लिक्विड सैंपल है, उसको छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में, स्प्रे के फॉर्म में हमारे स्प्रे चैम्बर के अंदर स्प्रे करता है। तो जो हमारी ड्रॉपलेट्स काफ़ी छोटी होती हैं वो हमारे ऑक्सीजन जो हमारा ऑक्सीडेंट है उसके एक तरह से साथ में यहाँ पे एक क्लाउड के रूप में आती हैं और जो हमारा फ्यूल है वो यहाँ से इंटर करता है और यहाँ पर इस प्लेस पे जो हमारा है यहाँ पे हमें एक फ्लेम देखने को प्राप्त होती है जिसके अंदर हमारा जो सैंपल है वो यहाँ पे प्रॉपरली बर्न होता है। बट जो हमारी ऐसी ड्रॉपलेट्स हैं जिनका कि साइज यहाँ पे बड़ा है वो यहाँ पे कंडेंस हो जाती हैं और ड्रेन से उसको हम लोग यहाँ पे बाहर निकाल लेते हैं। तो अगर हम इस जो हमारा बर्नर है उसके एक इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करें तो इसमें जो हमारा टोटल सैंपल होता है उसका हम कह सकते हैं केवल अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं फाइव परसेंट ही हमारे जो फ्लेम है वहाँ तक रीच होता है और जो नाइन्टी फाइव परसेंट हमारा जो सैंपल है वो वहाँ पे ड्रेन आउट होके बाहर निकल जाता है। उसके बाद इसमें जो हमारा अगला है that is called the shielded burner. तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसको टी एस वेस्टेल ने डेवलप किया था और इस हम कह सकते हैं बर्नर के अंदर जो भी हमारा होता है एम्बिएंट एटमॉस्फेयर होता है उससे हम लोग अपनी फ्लेम को सील्ड कर लेते हैं, उससे हम लोग अपनी फ्लेम को अलग कर लेते हैं, एक तरह से छुपा लेते हैं और उसके अंदर हम लोग एक इनर्ट गैस को यूज़ करते हैं। एटमॉस्फेयर का जो हमारा एक तरह से गैस है उसको वहाँ पे हटा के एक हम लोग इनर्ट गैस को यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इसीलिए हम, हम लोग इसको सील्ड बर्नर भी कहते हैं। तो जो हमारा सील्ड बर्नर होता है उससे एक तरह से वो क्विटर फ्लेम हमें देखने को प्राप्त होता है और ये जो हमारी होती है वो क्विटर फ्लेम्स होती हैं, ये हमारे एनालिसिस की सेंसिटिविटी के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। तो अगर हम बात करते हैं अबाउट द क्विटर तो इसका मतलब होता है स्मूथ और शांत जो हमारी फ्लेम होती हैं उनको हम लोग कहते हैं वो क्विटर फ्लेम्स कहते हैं, जिसके कारण की जो हमारे एनालिसिस की सेंसिटिविटी है वो हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी देखने को प्राप्त होती है इस बर्नर से। उसके बाद में जो हमारा इसमें अंतिम है that is the nitrous oxide acetylene flame. तो अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो इसको जो है डेवलप किया गया था वो by the J Willis and M एमोज के द्वारा इसको डेवलप किया गया था और इसको अधिकतर यूज किया जाता है in the research of atomic absorption spectroscopy के थ्रू। जब हम लोग रिसर्च करते हैं तो उस कंडीशन में इस फ्लेम को हम लोग काफ़ी यूज़ करते हैं। तो ये जो दो हमारे थे साइंटिस्ट थे, इन्होंने इस चीज़ को एक तरह से पाया कि अगर हम Nitrous Oxide और एसिटाइलिन की फ्लेम को क्रिएट करते हैं तो ये जो हमारी फ्लेम है ये काफ़ी अच्छी होती हैं, वो सुपीरियर होती हैं अगर हम इनको और फ्लेम से कंपेयर करते हैं, और ये जो हमारे फ्री एटम है उसके एक्साइटेशन के लिए काफ़ी इफ़िशियंट भी होती हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारी ये फ्लेम है इससे एक हाई टेम्परेचर हमें देखने को प्राप्त होता है हमारी फ्लेम के अंदर, इसलिए इसको हम लोग जो हमारे होते हैं एल्कलाई मेटल्स वगैरह होते हैं उनके डिटर्मिनेशन में इसको हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं। तो अगर हम एक तरह से बात करते हैं कि इस जो हमारा एक तरह से बर्नर है उसकी हमारा जो एक होता है बेसिक प्रॉब्लम इसमें है वो क्या है, तो इसमें हमें एक तरह का इंटेंस बैकग्राउंड एमिशन देखने को प्राप्त होता है इस फ्लेम में। तो इस कंडीशन में जो भी हमारे वहाँ पे एक तरह से मेटल्स वगैरह है वो एग्जैक्टली कितना उनके अंदर इमिशन हो रहा है उसको एग्जैक्टली वहाँ पे एक तरह से मेज़र करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि इन फ्लेम के अंदर अपना खुद का एक बैकग्राउंड इमिशन हमें देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम इसके साथ में कुछ ऐसी डिवाइसेज यूज़ करते हैं जिससे कि इनका जो होता है बैकग्राउंड इमिशन है वो प्रॉपरली कंट्रोल हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो उस कंडीशन में ये हमारी फ्लेम जो है काफ़ी अच्छी फ्लेम होती है। तो I think so कि जो भी हमारे Burners थे उसका कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, जो भी बर्नर है समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.